नमस्कार स्वागत आपका निव्जोल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुलत्यागी लखीमपूर खिरी में आज प्रबुद वर्ग विचाग गोश्टी का आयोजन किया गया बता दे बीएसपी नेता मोहन बाजपई ने आयोजन किया जिसमें मुख्य अतीती के रूप में बीएसपी के महा सचेव सतीश मिश्रा ने कहा कि बसपा 1222 का चुनाब अकेले ही लड़ेगी और किसी भी पार्टी से कोई गड़ बंदन नहीं किया जाएगा उन्होंने आगे कहा कि बीजपी सरकार में ब्रहमन ही सब्स्स ज्यादा प्रतारित हुए हैं और डरे हुए हैं उनकी अवास लगाता दबाई जा रही है तो बता दें लगातार बीजपी भी तमाम यूपी के जिलों में जा जाका प्रभुत सम्मेलन का आउजन कर रही है आज इसी कड़ी में लखीमपूर खिरी में ब्रहमन का साथने के लिए गोश्टी का आउजन किया गया और लगातार बीजपी सरकार पर निशाना साथ रही है और लगातार बीजपी के तरफ से कहा जा रहा है कि बीजपी के राज में ब्रहमन डरेक्ट हुए है और सबसे ज़्यादा अक्टाचार बीजपी के राज में ब्रहमनों पर ही हुआ है काम्रों समाज समूचे डूप से आज बहुजन समाज पार्टी के साथ भगा हो रहा है जितनी हम उमीद थी जिस तरीके से तेजी से जोड़ेगा उससे बहुत ज़ादा आगे तेजी से जोड़ा है और अभी एक दिने प्रस्टि कर रहे थे कि क्या आप लोग किसी साथ मिल के मैंपूरी की आईए सदिकारी और सीडियो ईशा प्रिया ने मैंपूरी को देश और विश्व के पतल परटन के शेत्र में विक्सित करने का जिम्म उठाया था जिसके चलते उन्होंने मैंपूरी के दस वेटलेंड शेत्र को चिन्हित करने के बाद यहाँ पाए जाने बाले राज के पक्षी सारस को सुरक्षित और सरंक्षित करने के लिए एक योजना बनाई थी जिससे सारस सरकेट परटन शेत्र भी नाम दिया गया था और अगर बात करें मैंपूरी के करखल पिकास खंज के ग्राम सहन की तो यहाँ भी एक वेटलेंड शेत्र को चिन्हित यह गया था पता दें चिन्हित यह जाने के बाद से ही यहाँ की ग्राम प्रधान अनीता देवी ने स्टेम करहल रतन वर्मा के सहयोग से ग्रामिनों की अवैद रूप से कबज़ा की गई सरकारी जमीन को कबज़ा मुक्त कराया जिसके बाद ग्राम प्रधान और यहाँ के ग्रामिनों की सारतक पहल से सबसे कम समय में सीजियो मैनपुरी ईशा प्रिया की महत्वकांशी योजना सारस सरकिट परेटन शेत्र को पूरफ किया गया है जिसका आग्रा मंडल के मंडला योगत अमिद गुफता ने सपरेटन शेत्र का फीतर काट का उधखाटन किया और सारस परेटन शेत्र का भ्रमन करने के बाद यहाँ बने वाच टावर में परेटन शेत्र का नसारा भी देखा कि जंसन क्या बड़े हो उसी पखंद का चेट रहा है कि अवैस करते हैं तो आज हमें देखने का मापा मिला वास्तुर्ण को चाहता लगा है और इस्वकार कार हुआ है वह निस्तित रूप के उससे यहां आने वाले प्रटव को कि हम चाहते हैं माइरामपूर में सपासांसद आजम खान की मुश्किले आए दिन बड़ती नसरा रखी हैं मुहमद अली जोहर विश्रुद्याले के गेट प्रकर्ण में कोट से यूनिवासिटी और आजम खान की पक्ष की अपील खारिच होने के आदेश के बाद गेट तोडने की कारवाई तेज हो गई है दरसल जोहर यूनिवासिटी के गेट पर प्रसाशन ने उतरपदेश रावजनिक भू ग्रहादी अधीनियम 1972 की धारा पांच की उपधारा एक के अधीन आदेश का नोटिस चस्पकिया है साथी नोटिस में आदेश के 30 दिन के अंदर कबजा खाली करने के लिए कहा गया है साथी बतादे साल 2019 में स्द्ध कोट ने 15 दिनों के भीतर जोहर यूनिवासिटी का मुख्य गेट तोडने का आदेश दिया था साथी जुर्माने के आदेश भी दिये गए थे आरोब था कि जोहर यूनिवासिटी का गेट लोक निर्मान विभाग की सड़क पर कबजा कर गेट बना कर रास्ता बंद कर दिया गया है वहीं मौहमद आजम खान और मौहमद अली जोहर यूनिवासिटी के पक्ष ने SGM कोट के पैसे को हाई कोट पे चुनौती दी थी जिसे हाई कोट ने अब खारिश कर दिया है प्रताबगर में थाना द्यक्ष अकलेश कुमार ने शराब माफियों के खिलाब बड़ी कारवाई की है दरसर पुलिस ने शापेमारी के दौरां 55 लीटर कच्ची शराब सहीद 6 अब्यूक्तों को गिरफतार कर लिया है वहीं पुलिस ने मौके से 460 किलोग्राम लेहन सहीद शराब बनाने के कई उपड़नों को भी बरामत किया है आपको बता दें कि पुलिस की इस बड़ी कारवाई से शराब माफियाओं में खर्टप मचा हुआ है तो बता दें लगाता है शराब माफियाओं पर पुलिस कारवाई कर रही है और इसी कड़ी में 6 अभी उप्तों को मौके से गिरफतार किया है पुलिस ने साथी नकली शराब बनाई जा रही थी उसे भी नश्ट कर दिया है और शराब बनाने में इस्तिमाल किये जाने वाले उपकर्णों को भी पुलिस ने बराब किया है लखीमपूर खिरी में बिजवा शेत्र के तरही में शारबा नदी उफान पभे रही है जिससे प्रभाविश शेत्र के टटबंदो और काटान स्थलो का कमीशनर रंजन कुमार ने निर्क्षिन किया उन्होंने नदी से घटे बढ़ते जो लिस्तर से हो रही काटान को लिकर जिम्मेदारों को सतर्क रहने की खिदायत भी दी साथी काटान स्थलो पा निरोधात्मक कारेओं में तेजी लाने के लिए भी निर्टेश दिये हैं तो बतादे लगातार देश के तवाम राज्चों में हो रही बारिश की वजह से कई नदिया उफान पर हैं जिससे लगातार शार्दर नदी भी उफान पर भेर रही है और ऐसे में गाउं के पास वाले लाकों में लगातार कचान हो रहा है जिससे लगातार गाउं के आसपास के रहने वाले लोगों की परिशानिया बढ़ती जा रही हैं लखीमपूर खिरी में काट धारकों को मुफ्त राशन देकर अनमोहतसफ की श्चनुवात की गई गरीबों को मुफ्त राशन देने की इस योचना को अनमोहतसफ का नाम दिया गया है साथी लखीमपूर खिरी में कमिशनर रंजन कुमार ने तमाम खाध्यान वितरन केंद्र का भी निर्क्षन किया साथी प्रधान मंद्री की महत्वकांशी ग्योचनाओं में श्चमार गरीब कल्यान अनमोहतसफ ग्योचना के तहट लखीमपूर खिरी में अनमोहतसफ कारेकरम कमिशनर रंजन कुमार की देख रेक में किया गया वहीं तमाम गहों में कमिशनर खुद पहुंच रेया और पात्रों को मिलने वाले बैक सहित बाते जा रहे खाध्यान की जाच भी की साथी कमिशनर रंजन कुमार ने लभार्तियों से बाचीत भी की और उन्हें सामान भी बाटा तो बता दे लगता पिशलिक कई दिनों से यूपी के तमाम जिलों में अनमोहतसव का आयोजन किया जा रहा है प्रधाल मंदी नरेंद मोदी की महत्वकांशी योजना है जिसके जरिये लभार्तियों को कार्ड धारकों को मुफ्त में राशुन दिया जा रहा है और इसी कड़ी में कमिशनर ने अंगलबार्तियों से बाचीत भी किया उन्हें सामान भी बाता खुद जाकर जगा जगा गाउं गाउन जाकर निरिक्षिन भी किया और उनकी लोगों की समस्याइं भी सुनी साथ ही अधिकारियों को निर्देश दिये उनकी समधान का निस् और इया में यमना नदी के लगतार बढ़ते जलिस सरा और खप्र के निशान के उपर आने से के बाद प्रसाशन ने और इया के जालों राश्ट्रे राजमार को आवजाही के लिए बंद कर दिया है वहीं और इया की सीवा को सील कर भारी संक्या में पुलिस को सेनात कर दी गई है साथ ही बता दें कि लगातार और इया का राश्ट्रे राजमार बंद किया जा रहा है पिछले कई दिनों से और यमुना का जलिस्तर जिस तरह से बढ़ता जा रहा है उसको लेकर ये फैसला ल गया है लगातार बतादे बारिश की वज़ह से यमना का जलिस्तार पढ़ता जा रहा है जिसको देखते हुए सुरक्ष्टा की दृष्टी से और एया का राश्ट्रिय राजमार बंद कर दिया गया है आला कि पुलिस बल भी मौके बतेनाथ कर दिया गया है ताकि कोई भी शे पहर से भार का आने जाने वाले लोग उस राश्टे राजमार की तरफ ना जाएं। प्रभू श्री राम के जैकारे भी लगाएं। इस जोरान विश्ट हिंदू परिशत के जिलाब मंतरी येश्टवाल राजफंस ने कहा कि आयुध्या में बनने वाला राम मंदिर हिंदू की आस्ता का प्रतीक है। जिससे के निर्मान के एक सार पूरे होने पर कई तरह के कारकरम आयजुद किये गए हैं। साथी उन्होंने हिंदू समाज को एक जुट और उर्जवान होने की अपील भी की है। कि देश का हिंदू संगण सतरत रहा है कि जहां भगवान राम ने जनम लिया है वहां पर राम का मंदर बनना चाहिए। बहुत सारे आमदोलन देश में हुए बहुत सारे कारस्विकों अपनी जाने दी। और उसका प्रणाम यह हुआ कि 20 अगस्त 2020 में भवान राम की जनम भूमी पर राम मंदर के निर्मान का काम में प्रारम हुआ है। आज भूमी पूजान को एक और स्पून हुआ है। इस उपलक्ष में देशवर में बजरंगल विश्वि हिंदू उपरसक के सानिद्दे में बहुत सारे कारिकरम आज़ी दिविविन प्रारुपों में चल रहा है। हिंदू समाथ को आवानवीत करती है। उससी संखला में आज बाजपूर के मुखे चोक पर भगफिंग चोक पर 108 बिये प्रजलिप करके भगवान राम दरवार के समक्ष इस कारिकरम को मनाया जा रहा है। हिंदू समाथ को संगठित और एकजुद और उड़जावन होने का आवान किया गया है। ही देवालो में जलाबिषेक करने की मंदर प्रबंद समीतियोंने श्रद्धालू से अपील की साते श्रावनमास की महाशवराती पर आज ब्रहम मोहरत में देवालों और शिवालों में जलाबिषेक शुरू हो गया है। इसके लिए पुलिस प्रसाशन ने सुरक्षा के उक्ता इंतिजाम भी किये हैं। साथी पुलिस कर्मियों के साथ पीएसी के जवानों को भी रवात से ही तैनात कर दिया गया था। वहीं मंदिरों में आने वाले श्रधालू से कोरोना नियमों के साथ श्रधालू से जलविशे करने की अप्पील भी मंदिर प्रवंद समीती के सदस्यों के साथ मिलका पुलिस कर्मी भी करेंगे वहीं हरिद्वार शहर में श्रत्धालू सबसे ज्यादा शिवालिक नगर शिव मंदिर में जलबिशेक करने पहुंचते हैं किस तरह किया रहा है तो जो पुझारी जी है मंदिर के बात करते हैं हमारे साथ इस वक्त मौझूद है शिवालिक नगर शिव मंदिर के पुझारी जी जी आपका स्वागत है निजूल इंडिया में कि जी तो यहां तयारिया है किस तरह तयारिया है किस तरय क्या है कितर सब्सक्राइब करति है कोई सब्सक्राइब तो नहीं है सामान्य तहाँ बहुत कम संख्या में भक्तगन आ रहे हैं लेकिन भक्तगन आ रहे हैं थोड़ा संख्या बक्तों की कम है और जो कोरोना का प्रोटकोल है उसको जान में रखते वे सब्सक्राइब करें तो यह हमारे साथ थे सिव मंदिर स्वारी नगर के पुझारी जानकारी दिर्देख किसी तरह की क्या तैयार थी यहां पर तो इसी को लेकर यहां जिनावी से प्रसंद कर आपक जो जो किस तरे की हो रहा है और जो अन्य पुझारी है मंदिर के वो किस तरह से लोगों को सबस्क्राइब कर रहे हैं तो सरकार की गाड़ाइन से को लेकर लिए उसकी एसोपी को यहां मंदिर समीति की और से लोगों को समझा जा रहा हूं लगबक सभी लोग उसको फॉलोग भी कर रहे हैं तो इसी को लेकर पुजारी जी हमारे साथ जुड़े हुगे थे तो लोगों को हमने दर्शन करा हैं तो हम अब यहां इस वक्त पूल टीम को साथ यहां पहुंचे हैं लोगों ने जो किस तरह से जलाबी से का इंटर्यों कारी करें में यहां सुबह से चल रहा है और जो पिछले वरसों की बाती इस वक्त कम है क्योंकि लोग एक क्रोना को लेकर कापी सचे थे और सरकारी गैडलाइ इसको लोग लगबग फॉलो कर रहे हैं मैं जो मंदिर में इस वक्त की तयारिया उससे अमना पूर वगराया है मैं क्यामरामेन परस्तन के साथ इंतजार रजा नूज वर्ड इंडिया हरी द्वार खवर चिडियापुर के कोड़ द्वार बाइपास से हैं जहां पर कावर यात्रा के दौरान भी सील की गई सीमाओं पर लगाए गए कोवेड जांच कैम्प में बड़ी लापरवाही का नजारा देखने के लिए विला है दरसल स्वासे विभाग की ये लापरवाही महामारी के किसी बड़े खत्रे को निमंतरन देती और जिवारे की और इश स्वास्ते कर्मी बिना किसी सेफटी, बिना सैनिटाइजर, बिना पीपी किट के ही जांच करते नरसला रहे हैं और किसी भी तरह की कोई भी सुरक्षा का इंतजाम स्वास्ते कर्मियों के पास नहीं दिखा ऐसे में ये स्वास्ते कर्मी खुद तो संक्रमित होंगे ही साथ म आने वाले यात्यों को भी संक्रमित करने का काम कर रहे हैं आने वाले यात्यों में कई यात्यों का ये भी आरोप था कि बिना जांच के ही पैसे लेकर नेगेटिव रिपोर्ट बनाई जा रही है वही माहकुम 2021 के बाद ये नजारा देख कर एक बाप फिर से स्वास्ते विभाग के एक और बड़े फरजीवारे का प्रमान देता हुँ नस्दा रहा है अब देखना होगा कि क्या जिला प्रसाश्वन इस पर कोई जांच बिठा कर कारवाई करता है या फिर सिर्फ इस मामले की लीपा पोती कर इस मामले को यहीं दबाया दिया जाएगा आज सावन की शिवरातरी है और आज देश के ज्यादातर लोग उपास करते हैं और शिवजी की मंदिरों में जाकर जल चड़ाते हैं और सावन की त्रियोदेशी को भी शिवराती होती है पर आज शिवराती शाम को लग रही है इसे लिए शिवालों में ज्यादा भीर नहीं देखने को मिल रही है लेकिन वरत आज ही रखा जाएगा वहीं सिद्ध पीट विशिकेश में चार हैं और ऐसे में वीरभद्र महादे पर लाखों लोग जल चड़ाने भी पहुंचते हैं इस वार सावन में कावर मेले को कोरोना की वज़ा स्यनुमती नहीं दी गई थी इसलिए मंदिरों में भीर भी नहीं दिखी हो सकता है कि कल जल चड़ाने के लिए लोग मंदिरों में पहुंचे हैं क्योंकि आज शाम से शिवरात्री लगेगी और ये भी एक कारण को सकता है कि इस बार मंदिरों में भीर ज्यादा नहीं दिख रही है आज शिवरात्री है और सावन का ये महापर्व है और आज के दिन भगवान शंकर को जल चड़ाने से बहुत ज्यादा पुन्यों की प्राप्ति होती है इसलिए सुबा से कतार में भक्त लोग जल चड़ा रहे हैं रही इतिहास की बात तो यहां भगवान शंकर ने अपनी जटाओं के द्वारा वीर भदर जी को प्रिगट किया था तब से इस स्थान का नाम वीर भदर महादेव पड़ा और तब से ही निरंतर इसकी पूजा पाठ होता चला आ रहा है रुर्की के मंगल और एफसी आई गोदाब में कवरिश करने गए पत्रकार के साथ गोदाब में तैनात लेडी करमचारी ने अभदर भाशा का प्रयोग करते हुए मुबाइल फोन पर जमीन पर पतक दिया और आरोप लगाया कि लेडी अधिकारी से बार बार पत्रकार बताने पर भी लेडी दबंग करमचारी ने पत्रकार को अब शब्द कहे कहते हुए बाहर निकाल दिया वहीं स्थानिय पत्रकार सूचना मिलते ही मौके पर पहुँचे जहां पर गोदाम के बाहर भारी संख्या में पत्रकार दरी बिच्छा कर धरने पर पैट गए वह पत्रकार के साथ होई अभधरता की सूचना मिलने पर भारते किसान यूनियन के पत अधिकारी गोदाम के बहाँ पत्रकारों संधरने पर बैठे और वहीं पत्रकारों की मांग है कि ऐसा करबशारी के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जानी चाहिए फिलाल मंगलो कोतवाली पुलिस भी मौके पर पहुँच चुकी है और मामने की जांच कर रही है टीडी में जिलादिकारी ईवा आशी श्रिवास्तव ने विकास हन चमबा केंतगर्द ग्राम बुडोगी और जड़धार गाउं पहुँचकार नेपिया घास अन्य चार पत्ती और फल्दात पोदे का रोपन और काश्टकारों को क्रिशी यंत्रों का भी वित्रण किया जिले में जैविक खेती को बढ़ावा देने और काश्टकारों की आर्थकी में ब्रदी के लिए जिलादिकारी ईवा आशी श्रिवास्तव ने मुख्य क्रिशी यदिकारी को नेपियर घास की नरसरी तयार करने के निर्देश भी दिये थे जिसके तहट नरसरी में तयार नेपियर खास का सभी नौ विकास खंडों में कम से कम एक हेक्टेर भूमी पर रोपन का लक्षन निर्धारित किया गया है साथी बता दें जिलादिकारी ने जिला मुख्याले के नस्देग बुडोगी गाउं में क्रिशी विभाग की तरव से आईजित पोधा रोपन और क्रिशी यंत्र वित्रन का रिकरम में शिर्कत की इस अफसर पर जिलादिकारी ने टिश्यू कल्चर से तयार नेपिर घास अंची सेतूत बमोरा की पोध का रोपन किया बता दें इसके बाद जिलादिकारी ने गाउं के काश्कारों को क्रिशी यंत्रों का भी वित्रन किया यह इस बार जन्पध में प्रत्हम बार नेपिर ग्रास की के नर्सरी बनाए गए हैं करीम 94 हेक्टेर में सभी ब्लॉक्स में बनाए गये और अब उनको नर्सरी बन जाने के बाद अब उनको खेतों में रोपन किया जा रहा है अदले दो-तीन साल में इसका विस्तार बहुत जादा होनी की उमीद है नेपियर ग्रास इसका इक पोटेंशल है कि महिलाएं जो हम बहुत ही जादा प्ने स्टेट में सुनते हैं कि वो जंगल में जाती है कई बार भालू ने गुल्दार ने हमला कर दिया पहार से गिर करके मर गए तो वैसी कैज्वल्टी महिलाओं के साथ होती है तो इसका यह बहुत ही स्ट्रॉंग विकल्प है क्योंकि नेपियर ग्रास लोग अपने खेतों की मेडों में बंजर लांड में लगा सकते हैं इस घास का प्रोटीन कंटेंट सबसे जादा होता है तो जो पशू इसको खाएंगे एक तो उनको कहीं फिर इधर उधर चराने ले जाने की ज़रुत नहीं पड़ेगी और यहीं पर वो गहस उनको दे सकते हैं अपनी खेतों की मेडों से तोड़ करके और दूसरा इसका फाइदा यह है कि अगर प्रोटीन कंटेंट चुकी इसमें बहुत जादा है तो पशू का जो चाहे वो प्रड़क्शन ही मानिटेरियन आसपक भी अगर हम देखें जो महीलाओं को घास के बोच तले दबे रहते हैं तो उनमें भी बहुत बड़ी करांती आई आगरा में चंबल नदी का जॉलस्तर खटने लगा है और आज सुबाद दस बचे तक नदी का जॉलस्तर खट कार 14.30 मीटर पर पहुँचा है हाला कि बहाओ तैसील के गाओं में बार के हालात अभी भी बने हुए हैं यहां कई गाओं जलमगन हैं जिनका तैसील मुख्याले से समपर्ट फूटा हुआ है इन गाओं के ग्रामिलों ने अपने बच्चों और पालतु पश्यों के साथ वीखर के उचे तीलों पर रात बुजारी है प्रसाशन ने ग्रामिणों तक राशन और अन्य खादे सामक्री पहुंचाने का दावा किया है लेकिन ग्रामिणों का कहना है कि उन तक प्रसाशन की मदद अभी तक नहीं पहुंची है पता दें कि मदद प्रदेश और राजिस्तान पे हुई वारिश के बाद चंबल नदी का जॉलिस्तर एक सो पैते दशनलग नौशूने मीटर पर पहुंच गया था खत्रे के निशान से 6 मीटर उपर पहुंचने पर चंबल नदी के टटवर्ती 38 गाउं बार से बुरी तरह प्रभावित हो गए थे इस्कूल पंचायत घाद छोपियाँ खेत खलियान पूरी तरह से जलमग्न हो गए थे अभी उकसान का अंकलन शुरू नहीं हो सका है बटो की मंदिरों में आज सुबा से ही लंबी लाइन लगी हुई है और आधी देश शनकरा अधी भ侑जनु के साथ शिवाले में शिभान शिप कहलाश पती को बारं बात नमन गया द्वादशी का जलाविशेक मंदिरों बे सुबा से ही शुरू हो गया है और इस बीच खालिदवार और गर्मुक्तेश्वर से कावर्ड लेकर पहुँचे थी 30 से 40 कावर्यों ने जल चड़ाया वही मेरच में बाबा और गरनात मंदिर में शिवरात्री के पावन अफसर पर आज शिव भक्तों ने जलाविशेक किया और मंदिर में सुबा तीन बजे से ही पूजा अर्चुना शुरू हो गई थी भक्त रात दो बजे से ही मंदिर में पुहुँचने लगे थे और बताया गया है कि मंदिर पूरी रात खुलेगा और चार पहर की विषेश पूजा का मंदिर में खिया जाएगा साथी शिवरात्री के मदिन नजर पहली बार मंदिर समीती ने जलविशेक के लिए फ्री गंगाजल की विवस सब भी की थी साथी मंदिर के मुख्यद्वार पर गंगाजल के विशाल ड्राम भी रखवाए गए थे और लोटे भी उसी इस्थान पर रखे गए थे ताकि शिवभक्त आकर मंदिर में जलविशेक कर सके इस लिए इस लिए इस लिए बूले आतने संकर्वने दर्संदिया बुलाया किसी ना किसी बहाने से महामारी के लिए थोड़ा बचाओ रखना चाहिए अबना इस बुलेटन फिलार के लिए बस इतना ही आप देखते रहे हैं नियूस वर इंडिया